Hello everyone, welcome back to the channel. आज हम पढ़ेंगे डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा। देखो, डाटा को हम किसी भी तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं, टेक्स्ट के तरीके से लिख के, मतलब पैराग्राफ की फॉर्म में, टेबुलर तरीके से जो मैंने आपको पीछे पढ़ाया, सेमी टेबुलर तरीका मतलब थोड़ा बहुत टेक्स्ट में थोड़ा बहुत टेबल में, और फिर पिक्टोरियल मेथड्स भी आते हैं। पिक्टोरियल मेथड्स में क्या क्या आता है, जैसे कि हमने ग्राफ बना दिए, ठीक है, पाई ग्राफ या फिर सब बार डायग्राम बना दिया, डायग्राम्स बना दिए, चार्ट्स बना दिए, थोड़ी बहुत पिक्चर्स शो कर दी, ठीक है। तो होता है डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा, जिसमें हम स्टेटिस्टिकल डाटा को प्रेजेंट करते हैं in the form of diagram या फिर ग्राफ। अच्छा, जो डायग्राम और ग्राफ है मतलब वो सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव होते हैं और रीडर्स की या फिर जो व्यूअर्स हैं उनके अटेंशन को फटाफट खींच लेती है अगर पिक्चर्स होती हैं तो, ठीक है। अब जैसे अगर मैं आपको यही जो मैंने लिखा हुआ है, अगर मैं इसको पिक्चर्स की फॉर्म में बताऊं कि अभी हम पढ़ेंगे बार ग्राफ के बारे में, पाई ग्राफ के, पाई डायग्राम के बारे में और हिस्टोग्राम के बारे में, पॉलीगन के बारे में, ठीक है, और ओगिव के बारे में, फिर मैं आपको बताऊं टाइम सीरीज़ ग्राफ के बारे में, तो इससे आपको ये जो सिंबल्स आपको दिख रहे हैं तो ये आपको ईजीली समझ आ जाएंगे और इसे थोड़ा टाइम लगेगा ग्रैस्प करने में। तो समझ रहे हो कि अगर मैं डाटा को डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन उसका करूं तो कितनी जल्दी रीडर्स की या फिर जो व्यूअर्स हैं उनके अटेंशन को कितनी जल्दी अट्रैक्ट करेगा ये, ओके। तो इसमें हमें क्या पढ़ना है, ज्योमेट्रिक फॉर्म, ये मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था। इसमें हम पढ़ेंगे bar diagram, pie diagram. Frequency diagram में हम क्या पढ़ेंगे, हिस्टोग्राम, पॉलीगन और ओगिव, और अर्थमेटिक लाइन ग्राफ में हम क्या पढ़ेंगे, टाइम सीरीज ग्राफ, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं ज्योमेट्रिक फॉर्म से। बार डायग्राम तो जनरली आपको पता ही है कैसे होते हैं, बहुत ज़्यादा सिंपल होते हैं, ठीक है। और ये मतलब हॉरिजॉन्टली भी बन सकते हैं, हॉरिजॉन्टल मतलब ऐसे ये बार्स होते हैं, ठीक है। और वर्टिकली भी बन सकते हैं, वर्टिकली मतलब लाइक that, ठीक है। दो टाइप के, दो तरीके से ये बन सकते हैं, ओके। इसमें एक्स एक्सिस होती है, वाई एक्सिस होती है। तो मैं आपको इसका एक क्वेश्चन करके बताती हूँ फटाफट। देखो, आपको स्क्रीन पे एक क्वेश्चन दिख रहा होगा, draw a bar diagram to represent the following figures relating to export of computer software. इसमें आपको ईयर्स गिवन है और रुपीस गिवन है, ठीक है। तो सबसे पहले आप एक्स एक्सिस बनाओगे, वाई एक्सिस बनाओगे। देखो ये वो हो गई वाई एक्सिस, ये हो गई एक्स एक्सिस, ये हो गया ओरिजिन आपका। अब यहाँ पे लिखो ईयर्स एक्स एक्सिस पे, यानी कि 1997 टू 98, फिर 98 टू 99, फिर 99 टू 2000, फिर 2000 टू 2001 एंड 2001 टू 2002। ठीक है, इतना कर दिया। अब यहाँ पे आप ले लो, ऊपर लिखना है आपको कि ये किस चीज़ का है, एक्सपोर्ट ऑफ कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, और कौन से ईयर तक, 1997 से 2002 तक। फिर आप स्केल भी ले लो, स्केल हम ले रहे हैं कि 1 सेंटीमीटर है हमारा रुपीज़ 7000 करोड़। ओके, स्केल हम ले रहे हैं 7000, फिर नेक्स्ट 7000 कितना हो गया, 14000, फिर 21000, फिर 28000 और फिर 35000, फिर 42000। यहाँ पे लिखो कि ये रुपीज़ है करोड़ में और यहाँ लिख दो ईयर्स में। ओके, अब हमें बस प्लॉट करना है, अंदाजे के अनुसार ही हम प्लॉट करेंगे। इतने इस साल में 1997 से 98 तक कितने एक्सपोर्ट हुए कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के, सॉरी ये हुए अराउंड 6500, ठीक है। इस ईयर में 10,940, तो ये अराउंड कुछ कुछ यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ ऊपर लिखो 10,940। उसके बाद 1999 से 2000 तक कितने हुए, 17,150, तो आप यहाँ पे इसको प्लॉट कर सकते हो, ठीक है, 17,150। उसके बाद 2000 से 2001 तक कितने हुए, 28,350, यानी अराउंड स्लाइटली यहाँ पे। उसके बाद 2001 एंड 2002 में कितने हुए, 36,500, यानी अराउंड यहाँ पे। ओके, तो ऐसे ऐसे आप बार डायग्राम बनाएंगे। ये बहुत इजी है, हमने बहुत बार बनाया हुआ है, ठीक है। इसका हमने एक न्यूमेरिकल भी कर लिया। तो ऐसे हमारा बार डायग्राम बनता है। अब हम करेंगे पाई डायग्राम। अब आपको पता है पाई डायग्राम कैसे दिखते हैं, सर्कल में होते हैं ये, एंड हम अपना डेटा प्रेजेंट करते हैं in the form of pie diagram. Okay, तो अब मैं आपको एक क्वेश्चन देती हूँ पाई डायग्राम का। देखो क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, construct a pie diagram to represent the following data about percentage breakup of the cost of construction of a house in Delhi. इसमें आपको आइटम दे रखे हैं कि लेबर का कितना एक्सपेंडिचर हुआ, bricks, cement, steel, timber, supervisor, और एक्सपेंडिचर दे रखा है परसेंटेज में। तो ये ध्यान रखना, जब भी हम पाई डायग्राम बनाते हैं तो ये जो परसेंट है ना, इसको हम सबसे पहले एंगल में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। एंगल में क्यों कन्वर्ट करते हैं, क्योंकि पाई डायग्राम जो है वो हमारा डी से बनेगा, ठीक है। तो इसलिए हमें इस परसेंटेज को सबसे पहले किस में बदलना है, एंगल में। अब ये जो एंगल है ये हम कैसे बनाएंगे, देखो सबसे पहले आप यहाँ पे लिखो आइटम और फिर आप लिखो एक्सपेंडिचर और यहाँ पे आपको लिखना है एंगल। ओके, आइटम में है labour, bricks, cement, steel, timber और सुपरविजन। एक्सपेंडिचर है 25%, 15%, 20%, 15%, 10% और 15%। अब आप इसको कैसे बदलोगे, 25 को मल्टीप्लाई करो 3.6 से। अगर आप इसको इन सारे परसेंटेजेस को 3.6 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका एंगल निकल के आएगा which is 90 degree. Similarly 15% को 3.6 से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, 54 डिग्री। अब इन सबको भी आपको 3.6 से मल्टीप्लाई करना है तो you will get, मैं लिख के दिखा देती हूँ आपको यहाँ पे 72 डिग्री और 36 डिग्री। तो ये सारे आपके पास डिग्रीज आ गए, 90 डिग्री एंड 54 डिग्री। ठीक है, अब आप क्या करोगे, सबसे पहले एक सर्कल बनाओगे with the help of compass. ठीक है, कंपास की हेल्प से आपको एक सर्कल बनाना है। उसके बाद आपको डी लेना है एंड डी से सबसे पहले आप बनाओगे क्या, 90 डिग्री। जब आप 90 डिग्री बना दोगे लाइक that, ये हो गया 25% लेबर का। ठीक है, उसके बाद आप बनाना, अ, ये ब्रिक्स का 15%। ओके, 15% बनाओगे ऐसे with the help of D, जितने भी 15% आए। ओके, फिर उसके बाद आपको, अ, 20% सीमेंट का लेना है, फिर अगेन 15% स्टील, फिर 10% टिम्बर लेना है और ब्रिक्स का भी 15%। ओके, तो ऐसे आपका क्या बनेगा, pie diagram with the help of compass and D. Okay, तो, अ, ये था हमारा पाई डायग्राम। अब हम, अ, पढ़ेंगे arithmetic line graph. Arithmetic line graph या फिर graph of time series, line graphs या फिर हिस्टोग्राम, कुछ भी बोलो एक ही बात है। ठीक है, arithmetic, uh, graph of time series में क्या होता है कि हम टाइम सीरीज़ को, एक टाइम सीरीज़ होती है जैसे 2004, 2005 या फिर 2003 एंड 4 या फिर 4 एंड 5। ठीक है, तो इस टाइम सीरीज़ को हम ग्राफ पेपर पे भी हम शो कर सकते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, ग्राफ ऑफ टाइम सीरीज़ या फिर अर्थमेटिक लाइन ग्राफ। इसके कुछ जनरल रूल्स देखो। देखो जो टाइम है, जैसे कि ईयर है, मंथ है, वीक है, वो कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। नेगेटिव मतलब कभी भी माइनस फिगर्स में नहीं आ सकता। ठीक है, तो इसलिए हमें क्वाड्रेंट 2 और क्वाड्रेंट 3 की ज़रूरत नहीं है। This is first quadrant, second quadrant, third quadrant. तो इसलिए हमें second quadrant and third quadrant की ज़रूरत नहीं है, ओके, क्योंकि टाइम जो है वो कभी भी नेगेटिव में नहीं हो सकता। जो भी ईयर है, मंथ है, वीक है, वो आप एक्स एक्सिस पे प्लॉट करोगे, यानी कि यहाँ पर, ओके, और एक वाई एक्सिस भी बनाओगे और वाई एक्सिस को आपको ज़ीरो से स्टार्ट करना है यहाँ से, ठीक है, वाई एक्सिस विद ज़ीरो। उसके बाद आपको स्केल डिसाइड करना है, ठीक है, स्केल डिसाइड करना है। उसके बाद जो वैल्यूज़ हैं वो आप डॉट लगाओगे। सबसे पहले डॉट लगाने के बाद उन डॉट को आप ज्वाइन करोगे और फिर ये हमारा लाइन की फॉर्म में आ जाएगा। तो इसलिए हम इसको अर्थमेटिक लाइन ग्राफ कहते हैं, ठीक है। आपने जब बहुत सारे कंप्यूटर के प्रैक्टिकल्स किए होंगे तो उसमें ऐसे ऐसे लाइन ग्राफ्स भी आते हैं, कभी-कभी तो डबल भी होते हैं और ट्रिपल भी होते हैं, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे अर्थमेटिक लाइन ग्राफ कैसे बनते हैं। एक दो मैं इसके आपको न्यूमेरिकल्स करके दिखाती हूँ। तो आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन, इसमें आपको ईयर्स गिवन है and number of students given है, ठीक है। तो आप कैसे बनाओगे, आपको बनानी है वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस, ठीक है, ये वाई एक्सिस, ये X axis and this is origin. अब आप क्या करोगे, इस ओरिजिन पे ही आपको नीचे लिखना है 2003 एंड 4, फिर आप यहाँ लिखोगे 2004 एंड 5, फिर 2005 एंड 6, 2007 एंड 8, फिर 8 एंड 9, और आगे एक्सटेंड कर देते हैं इसको, फिर 2009 एंड 10। ओके, यहाँ पे हम ग्राफ ले लेते हैं 200 का, 200, 400, 600 और 800। ओके, अब चलो, अब हमें क्या करना है, प्लॉट करना है। देखो 2003 में हमें आ, कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं, 120, तो 120 अराउंड हमारा यहाँ पे होगा, तो हमने यहाँ पे डॉट लगा दिया। 4 एंड 5 में कितने हैं, 400, यहाँ पे डॉट लगाया। 5 एंड 6 में 567 अराउंड यहाँ पे। ओके, फिर है 490 यहाँ पे, उसके बाद 760 अराउंड हेयर, फिर 834 यहाँ पे एक और थाउजेंड का बना लो यहाँ पे इस ईयर में, और 8 एंड 9 में।
सॉरी एक मिस्टेक हो गई है यहाँ पे, यहाँ पे एक एरर आ गया, यहाँ पे ज़ीरो सेवन एक ईयर मिसिंग हो गया था, वो आपको ठीक करना पड़ेगा। Two thousand eight and nine and यहाँ पे two thousand nine and ten. अब जो आपने क्वेश्चन नोट किया, आप देखो two thousand six and seven में है फोर नाइन्टी, यानी अराउंड यहाँ पे। फाइव एंड सिक्स में कितना था, फाइव एट्टी, ओके, तो ये आपका पड़ जाएगा अराउंड हेयर। फिर two thousand seven and eight में है seven sixty, which would be situated here, और two thousand eight and nine में eight thirty four, eight thirty four is around here, and nine and ten में है सेवन फिफ्टी, सेवन फिफ्टी आपका आ जाएगा यहाँ पे। ओके, ये हमारा ग्राफ बन गया। अब बस हमें डॉट्स को ज्वाइन करना है and finally we join the dots. तो ये हमारा क्या बन गया, arithmetic line graph. Okay, frequency diagram में हिस्टोग्राम पढ़ना है। हिस्टोग्राम हम चार केसेस में पढ़ेंगे। देखो, जब हमें इक्वल क्लास इंटरवल दे रखे हो, ठीक है, मतलब सब में सेम सेम गैप दे रखा हो, तब हिस्टोग्राम कैसे बनेगा। फिर जब हमें मिड पॉइंट्स गिवन हो, जब हमें अनईक्वल क्लास इंटरवल्स गिवन हो, और जब क्लास इंटरवल्स हमें गिवन हो इंक्लूसिव मेथड से, तब हम हिस्टोग्राम कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले हम सबसे इजी डिस्कस करते हैं histogram of equal class intervals. अब आपको हिस्टोग्राम का जो इक्वल क्लास इंटरवल है उसका क्वेश्चन दिख रहा होगा स्क्रीन पे। इसमें आपको देखो इक्वल क्लास इंटरवल्स दिख रहे हैं, जीरो से ten, ten to twenty, twenty to thirty, फिर सेवेंटी टू एटी लास्ट में। तो सबके बीच में देखो टेन टेन का गैप है, मतलब इक्वल क्लास इंटरवल है। और इसके साथ में आपको फ्रीक्वेंसी दे रखी है। अब आपको बनाना क्या है, हिस्टोग्राम बनाना है। तो ये तो ईजी है, कैसे बनाओगे आप? सबसे पहले देखो सोल्यूशन देखो इसका, एक्स एक्सिस पे आप मार्क्स को पुटअप करोगे, यानी कि ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety तक बना लो, ठीक है। और उसके बाद आप वाई एक्सिस पे फ्रीक्वेंसी को पुटअप करोगे, चार का आप स्केल ले लेना, ठीक है। एंड जैसे जैसे इन्होंने प्लॉट किया है आप वैसे वैसे इसको प्लॉट करते जाओगे। ओके, तो ये तो सिंपल सा हिस्टोग्राम था। अब नेक्स्ट केस हम देखते हैं, histogram when mid points are given. जब हमें मिड पॉइंट्स गिवन होते हैं। अब इसका भी क्वेश्चन देखो आप, construct a histogram from the following distribution of total marks obtained by 65 students of the school in the board examination. इसमें आपको क्या गिवन है, मिड पॉइंट्स गिवन है, ठीक है। मिड पॉइंट्स यानी कि किसके मिड पॉइंट्स, मार्क्स के, और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स गिवन है, ठीक है। अब जब भी आपको मिड पॉइंट्स गिवन होते हैं तब आपको क्या करना होता है, upper and lower class limit बनानी होती है, ठीक है। मैं आपको अभी बताती हूँ कि आप upper and lower class limit कैसे बनाओगे। एंड साथ ही साथ देखो एक्स एक्सिस पे आपको मार्क्स बनाने हैं, वाई एक्सिस पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बनाने हैं, फाइन। अच्छा, उसके बाद आपको क्या करना है, हमें upper and lower class limit बनानी है। तो आप कैसे बनाओगे, देखो सबसे आप, सबसे पहले आप, अ, क्या लो, से for the first mid point get the difference between the second and first mid point. जो आपका सेकंड मिड पॉइंट है वो कौन सा है, 160, और फर्स्ट मिड पॉइंट कौन सा है, 150। उन दोनों को माइनस करो, कितना आया डिफरेंस, 10 आया। अब जो आपका डिफरेंस आया यानी कि 10, उसको डिवाइड कर दो आप 2 से, तो कितना आया, 5, ठीक है। डिफरेंस को हमने डिवाइड किया 2 से तो हमारा क्या आया, 2, ओके, सॉरी 5 आया। अब 5 को हमें क्या करना है, जो आपका ऊपर, अ, जो फर्स्ट मिड पॉइंट था उसमें से 5 को माइनस करना है, ठीक है। एंड उसके बाद 150 में ही 5 को ऐड करना है, तो कितना आ गया, 145 और 155, ओके। तो ये आपकी क्या हो गई, lower class limit, lower limit, और ये आपकी हो गई अपर लिमिट, ठीक है। तो आपका पहला क्लास इंटरवल क्या आ गया, 145 टू 155। सिमिलरली जो आपका सेकंड था उसमें आप कैसे करोगे, सेकंड मिड पॉइंट 160 में 5 माइनस कर दोगे लोअर लिमिट के लिए तो कितना आ गया, 155, और 160 में ऐड कर दोगे 5 तो कितना आ गया, 165। तो ये आपकी सेकंड क्लास इंटरवल बन गया 155 से 165। ऐसे ऐसे आपको क्या करना है, सबसे पहले टेबल बनाना है मार्क्स का, यानी कि इस फॉर्म में जो आपका ये ऐसी फॉर्म आई थी, उसके बाद आपको लिखने number of students. And now आपको हिस्टोग्राम बनाना है, जैसे कि आपको डायग्राम में दिख रहा है। एक्स एक्सिस पे हमने मार्क्स लिए हैं एंड वाई एक्सिस पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिए हैं, and then we made the histogram. अब हम पढ़ेंगे next histogram, histogram of unequal class. अब देखो histogram of unequal class interval का क्वेश्चन आपको दिख रहा है, इसमें आपको डेली वेजेस दिख रही होंगी और नंबर ऑफ वर्कर्स दिख रहे हैं। डेली वेज को ध्यान से देखो, पहले 10 टू 15 है, फिर 15 टू 20, 20 टू 25 और 25 टू 30। यहाँ पे 5-5 का गैप है, इतना तो ठीक है। फिर आता है 30 टू 40, अब 5 के बाद सीधा 10 का गैप आ गया। फिर आता है 40 टू 60, सीधा 20 का गैप, और 60 टू 80, अब सीधा 20 का गैप, मतलब अनइक्वल क्लास इंटरवल हो रहे हैं यहाँ पे। अब आप इस, अ, केस में कैसे आपको हिस्टोग्राम बनाना है, देखो नेक्स्ट टेबल देखो, मैंने आपको यहाँ पे सॉल्यूशन शेयर किया हुआ है। इसमें देखो डेली वेजेस में जब तक फाइव तक का गैप है तब तक तो फ्रीक्वेंसी को एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं। अब देखो थर्टी टू फोर्टी के केस में क्या हो रहा है, फ्रीक्वेंसी है हमारी ट्वेल्व। अब हमें इसे इस फ्रीक्वेंसी को एडजस्ट करना है। कैसे करोगे एडजस्ट? सबसे पहले आप लिखोगे फाइव। फाइव मतलब पहले क्लास इंटरवल हमारा फाइव था ना, मतलब पहले पाँच का गैप आ रहा था, तो फाइव को मल्टीप्लाई करोगे ट्वेल्व से। ट्वेल्व से क्यों मल्टीप्लाई किया? क्योंकि ये फ्रीक्वेंसी है थर्टी टू फोर्टी की। और डिवाइड करोगे टेन से। टेन से क्यों डिवाइड किया? क्योंकि थर्टी और फोर्टी के बीच में कितने का गैप है? टेन का गैप है। तो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपकी नई फ्रीक्वेंसी आएगी सिक्स। गेटिंग मी? अब देखो नेक्स्ट डेली वेज देखो फोर्टी टू सिक्सटी, इसकी फ्रीक्वेंसी है ट्वेल्व। अब देखो फाइव यानी कि पहले क्लास इंटरवल कितना था? फाइव का, उसके बाद मल्टीप्लाई करोगे ट्वेल्व से क्योंकि ट्वेल्व इसकी फ्रीक्वेंसी है, डिवाइड करोगे ट्वेंटी से यानी कि जो इसमें क्लास इंटरवल का गैप है ट्वेंटी, तो फ्रीक्वेंसी आएगी आपकी थ्री। नेक्स्ट में भी ऐसे ही करना है, फाइव जो पहले क्लास इंटरवल था मल्टीप्लाई करोगे फ्रीक्वेंसी एट से, डिवाइड करोगे ट्वेंटी से क्योंकि ट्वेंटी का गैप है, तो फ्रीक्वेंसी आ जाएगी टू। ठीक है, अब देखो अब आपके पास एक प्रॉपर टेबल तैयार हो गया डेली वेजेस का और फ्रीक्वेंसी का। Now see the answer of histogram. आप ऐसे हिस्टोग्राम को प्लॉट करोगे। ओके, तो ये था थर्ड केस। अब हम पढ़ेंगे histogram when class interval are given by inclusive method. अब देखो इसको आपको क्वेश्चन दिख रहा होगा, histogram when class interval are by inclusive method. Inclusive method में क्या होता है, अप, लोअर लिमिट और अपर लिमिट इंक्लूड होती है। यानी देखो पहले फाइव टू सिक्स वाली है आपके पास, ठीक है, क्लास इंटरवल, तो इसमें क्या होगा फाइव टू सिक्स के अंदर इंक्लूसिव मेथड में फाइव तो इंक्लूड हो गई होगा, साथ में सिक्स सेवन एट और नाइन भी इंक्लूड होगा। ठीक है, इसको हम कहते हैं कि मतलब अप जो लोअर लिमिट है वो भी इंक्लूड होती है और अपर लिमिट है वो भी इंक्लूड होती है, इसको हम कहते हैं इंक्लूसिव मेथड। तो इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें कुछ तरीका ढूंढना है, इसको इसको हमें सबसे पहले क्लास इंटरवल में लेके आना है। कैसे लेके आएंगे, देखो एडजस्टमेंट करो, find the difference between lower limit of second class. सबसे पहले सेकेंड क्लास आओ, सेकेंड क्लास कौन सी है, टेन टू फोर्टीन, ठीक है। अब टेन टू फोर्टीन में आपकी लोअर लिमिट कौन सी है, टेन, ठीक है। उसमें डिफरेंस हमें क्या करना है, upper limit of first class, first class की अपर लिमिट कौन सी है, नाइन, आ गई नाइन। अब उसमें से माइनस करोगे तो कितना आएगा, वन। अब वन को हमें डिवाइड करना है टू से, तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। अब जीरो पॉइंट फाइव को हमें लोअर लिमिट में से माइनस करना है और अपर लिमिट में ऐड करना है। तो पहले फर्स्ट क्लास इंटरवल देखो, फाइव, फाइव को हमें ऐड करना है zero point, sorry lower limit में माइनस करना है जीरो पॉइंट फाइव, तो कितना आएगा फोर पॉइंट फाइव। और इसी नाइन में हमें ऐड करना है ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो कितना आएगा हमारे पास नाइन पॉइंट फाइव। तो हमारी कितनी बन गई, जो फाइव टू नाइन था पहले वो बन गया फोर पॉइंट फाइव से नाइन पॉइंट फाइव। ओके, आपको हर फ्रीक्वेंसी और हर मार्क्स में ऐसे ही करना है। तो आपके पास कुछ ऐसा टेबल आएगा फोर पॉइंट फाइव से वन नाइन पॉइंट फाइव और टिल ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव से थर्टी फोर पॉइंट फाइव। ओके, तो अब आपके पास मार्क्स आ गए, स्टूडेंट्स आ गए। Now you have to just make the histogram. तो ये सामने आपको दिख रहा है हिस्टोग्राम, आप ऐसे ऐसे प्लॉट करोगे, राइट। तो हिस्टोग्राम हमारा बन चुका है। अब हमें पढ़ना है फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। अब आपको स्टार्ट करना है फ्रीक्वेंसी पॉलीगन। फ्रीक्वेंसी पॉलीगन हम दो तरीके से ड्रॉ करते हैं, with histogram and without histogram, ठीक है। तो पहले विद हिस्टोग्राम का एक इलस्ट्रेशन देखो आप। इसमें आपको क्या करना है, draw a frequency polygon of the following distribution of students obtaining marks in an examination. आपको मार्क्स गिवन है और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स गिवन है। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, हिस्टोग्राम बनाना है। देखो इसका भी देखो आंसर, आपने हिस्टोग्राम बना लिया, ठीक है। एक्स एक्सिस पे मार्क्स लिए हैं एंड वाई एक्सिस पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिए हैं। अब जो ये आपके रेक्टेंगल्स है ना, इनका जो मिड पॉइंट है उस पर आपको क्या करना है, डॉट लगाना है और इन सारी डॉट्स को आपको ज्वाइन करना है। तो ये आपको ये ट्रायंगल शेप का कुछ कुछ दिख रहा है, इसको हम क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी पॉलीगन, ठीक है। तो ये आपका ऐसे फ्रीक्वेंसी पॉलीगन बनेगा। अच्छा ये ध्यान रखो, ये आपको ये जो फ्रीक्वेंसी पॉलीगन है ये बेस लाइन तक बनाना है, यानी कि एक्स एक्सिस तक बनाना है। ओके, तो तभी इन्होंने जो ये नीचे के जो पोर्शन है ये भी फ्रीक्वेंसी पॉलीगन से ज्वाइन किया हुआ है एक्स एक्सिस को। ओके, अब नेक्स्ट देख लेते हैं फ्रीक्वेंसी पॉलीगन विदाउट हिस्टोग्राम। देखो इसमें हमें क्या करना है, सबसे पहले आपको वही वाला इलस्ट्रेशन मैं दिखाती हूँ। ये देखो, ये आपका पहले था मार्क्स, इसमें आपको क्लास इंटरवल्स दिए हुए हैं and number of students given है। अब जब आप फ्रीक्वेंसी पॉलीगन विदाउट हिस्टोग्राम बनाते हो तब आपको क्या करना है, इन्हीं के आपको इन मार्क्स के आपको मिड पॉइंट्स लेने हैं। मिड पॉइंट्स कैसे लोगे, जैसे पहले आपकी मार्क्स थी टेन टू ट्वेंटी, अब आप इस टेन टू ट्वेंटी को प्लस करोगे, डिवाइड बाई टू करोगे तो आपका मिड पॉइंट आ जाएगा फिफ्टीन। तो ऐसे ऐसे आपके सारे मिड पॉइंट आ गए और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आ गए। Now see the frequency polygon, आपको जस्ट मार्क्स के अकॉर्डिंग यानी कि मिड पॉइंट के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को प्लॉट करना है एंड आपका फ्रीक्वेंसी पॉलीगन बन गया विदाउट हिस्टोग्राम। ओके, तो इजी था। अब लास्ट में हम पढ़ेंगे ओगिव। नेक्स्ट है आपका कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी कर्व, जिसको हम बोलते हैं ओगिव। ओगिव को हम दो तरीके से बना सकते हैं, एक तो लेस देन मेथड होता है और मोर देन मेथड होता है। मैंने आपको पिछले चैप्टर्स में लेस देन सी एफ यानी कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी सिखाई हुई है एंड मोर देन भी। जैसे कि मान लो मैं आपको एग्जाम्पल दूँ, zero to five, five to ten and ten to fifteen आपको क्लास इंटरवल दिया हुआ है। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं, सेवन, टेन और ट्वेंटी। आपको लेस देन सी एफ निकालना है।
ठीक है। लेस देन सी एफ कैसे निकालोगे, पहले तो सेवन लिखोगे, सेवन में ऐड करोगे टेन तो कितना आएगा सेवनटीन, फिर सेवनटीन में ऐड करोगे ट्वेंटी तो कितना आएगा थर्टी सेवन। ये होती है लेस देन सी एफ, ठीक है। और मोर देन सी एफ कैसे निकलती है, सबसे पहले आपको इन तीनों को ऐड करना है, ten, uh, twenty plus ten plus seven कितना आ गया थर्टी सेवन, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, सेकेंड यूनिट पे आपको ये दोनों ऐड करनी है, यानी कि थर्टी, फिर लास्ट पे आपको सिर्फ ये करना है ट्वेंटी, तो ये आपकी मोर देन सी एफ हो गई। ओके, तो ये होती है less than C F and more than C F. आप I hope आपको कैलकुलेट करना आ गया होगा। अब इसका एक क्वेश्चन देखते हैं। ये देखो, draw less than and more than ogive curve from the following data and indicate the value of, uh, median. आपको मार्क्स दिए हुए हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिए हुए हैं। अब आपको इसका सॉल्यूशन दिखाती हूँ। इसमें देखो less than C F and more than C F calculate किया हुआ है, जैसे मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। अब जब आप less than and more than C F calculate कर लोगे, अब इसका आप ग्राफ देखो, सॉल्यूशन देखो। इसमें एक्स एक्सिस पे मार्क्स ले रखे हैं, वाई एक्सिस पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लिए हुए हैं, फिर लेस देन सी एफ को प्लॉट किया हुआ है and more than C F को प्लॉट किया हुआ है, और जहाँ पर ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं उसको इन्होंने ड्रैग किया हुआ है, वो आपकी क्या हो गई, मीडियन हो गई, राइट। तो इससे आप क्या कर सकते हो, ओगिव बना सकते हो more than and less than series या मेथड से। ओके, तो फाइनली हमारा डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा खत्म होता है। I hope आपको सब कुछ समझ में आया होगा। If you like the video then please do like, share, comment and subscribe the channel. Thank you.